नमस्कार दोस्तों, sandhya ki rasoi है इसमें आप लोग का स्वागत है। तो देखिए आज हम बनाएँगे ये मुरमुरा है, मुरमुरे की लड्डू बनाएँगे लाई। तो इसे हम बनाएँगे। देखिए ये मैंने मुरमुरा लिया है और इसे मैंने कढ़ाई में थोड़ा गर्म कर लिया था। आप जब भी बाज़ार से मुरमुरे लाएँ तो उसे थोड़ा गर्म कर लें। अगर ताज़ा मिल जाए तो ठीक है, अगर बहुत दिनों का हो तो आप उसे गर्म कर लें, तब उसकी लड्डू अच्छी बनती है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं इसे बनाना। ये मुरमुरे आधा केजी है, वज़न में आधा केजी है और ये मैंने गुड़ लिया है, ये 230 ग्राम है। ये गुड़ बड़ा है तो इसे हम काट कर छोटे छोटे कर लेंगे या किसी चीज़ से भी आप तोड़ सकते हैं इसे, ताकि इसे बनाने में आसान हो। तो मैंने ऐसे इसे चाकू से काट काट कर देखिए इतने छोटे छोटे कर लिए हैं ताकि ये बनाने में आसान हो। अब हम चलिए बनाते हैं इसे। ये अब हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई और उसमें डाल देंगे। ये मैंने कढ़ाई रखे हैं और इसमें आधा गिलास पानी डाल देंगे। ये देखिए आधा गिलास पानी डालेंगे और उसके बाद हम इसमें गुड़ को डाल देंगे। गुड़ को इसमें डालकर और गुड़ को पकाएँगे हम। देखिए इसमें मिलाएँगे और इसे हम पकाएँगे। जब ये अच्छे से पक जाए तब हम इसका लाई बनाएँगे। तो देखिए मैं इसे आप लोग को पका कर दिखाती हूँ कि कितना पकाएँगे, उसके बाद इससे लाई बनाएँगे। तो ये गैस पे रख दिया और ये देखिए दस मिनट पकाने के बाद ये देखिए गुड़ हमारा कैसे उबल रहा है। ऐसे ही इसे साइड साइड से देखिए ऐसे छुड़ा छुड़ा कर चलाएँगे ताकि हमारे कढ़ाई में ज़्यादा ये ना पकड़े। तो ऐसे ही पका लेंगे और हम इसे चेक करने के लिए एक कटोरी में लेंगे पानी। मैं आप लोग को चेक कर कर दिखाती हूँ कि कैसे करिएगा, उसके बाद इसकी लड्डू बहुत अच्छी बनती है। देखिए मैं एक कटोरी में पानी लाई हूँ इसे दिखाने के लिए। देखिए ये अभी एक कटोरी में इसमें और इसमें हम डालेंगे पानी में। तो ये देखिए ये चारों तरफ फैल गया, तो ये अभी हमारा नहीं पका है अच्छे से। जब हम इसे डालेंगे और एक जगह जाकर जम जाए और फिर उठे, देखिए ये कैसे फैल रहा है ना, तो अभी ये पका नहीं है पूरा लड्डू बनाने के लिए। अभी हम इस लड्डू बनाएंगे तो लड्डू हमारा अच्छा से नहीं बनेगा, इसे हम और पकाएंगे, उसके बाद हम फिर चेक करेंगे। ठंडी के मौसम में तो ये लाई के लड्डू बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो इसे एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। और लोहड़ी में और मकर संक्रांति में तो इसे खाते ही हैं, सब जगह खाते हैं। तो देखिए मैं आप लोग को बनाकर इसे दिखाती हूँ और आप लोग इसे बनाइएगा और खाइएगा।
दो मिनट और हम इसे पकाएँगे, तब हमारा ये गुड़ पक जाएगा, फिर हम लड्डू बनाएँगे। देखिए अब ये किनारे से बिल्कुल छोड़ने लगा है ना, जब ये पक जाता है तो इसमें चमक आ जाती है, गुड़ में कितनी चमक आ गई है। तो अब ये हमारा तैयार ही हो गया है पककर। देखिए अब हम इसे फिर से एक बार चेक कर लेते हैं ताकि ये ज़्यादा कड़ा ना हो, ये ज़्यादा नरम रहे तो भी नहीं बनता है। देखिए अब इसे हमने डाला, एक जगह ये जाकर बैठ गया, तो इसका मतलब ये बिल्कुल पक चुका है। अब हम इससे लाई बना लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और इसे हम डाल लेंगे। मैंने उसे रखा है ना, उसमें डालेंगे इसे। देखिए मैं अब गैस बंद करके और हम इसमें डालेंगे इसे, और हम इसे जल्दी जल्दी डालेंगे और इसे जल्दी जल्दी चलाएंगे। हाथ से नहीं, इसे करची से चलाएंगे। हाथ से चलाएंगे तो हाथ हमारा जल जाएगा। तो ये गर्म है तो अभी जल्दी जल्दी इसे हम करची से चलाएंगे। ये देखिए ऐसे जल्दी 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 इसे चलाएंगे ताकि ये पूरे में मिक्स हो जाए। अगर ये ठंडा हो जाएगा फिर ये लड्डू नहीं बन पाएगा, एक ही में जम कर रह जाएगा। तो इसलिए हम इसे जल्दी जल्दी करेंगे और इसी से मिला लेंगे। ये देखिए जब तक ये अच्छे से पूरे में मिक्स ना हो जाए तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। और ये देखिए चारों तरफ से कोट हो जाएगा। देखिए ये पूरे में मिल जाएगा। उसके बाद हम इसे हाथों से बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम चीज़ों से बन जाता है ये। बस आपको गुड़ चाहिए और मुरमुरे चाहिए, बस ये लड्डू तैयार हो जाता है। तो देखिए अब मैं इसे बनाती हूँ, इसे कर लेंगे। अब हम हाथ से इसे ऐसे हाथों में थोड़ा हम लगा लेंगे पानी को, क्योंकि ये गर्म रहता है तो हमारा हाथ भी ना जले और ये चिपकने लगता है। तो हाथ में हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और उसके बाद हम इसे मिक्स करेंगे। देखिए गर्म है तो हाथ ना जले। और इसे देखिए ये ऐसे हम इसे अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे ताकि ये सब इसमें गुड़ मेल्ट हो जाए। उसके बाद इसकी लाई अच्छी बनती है। और अगर हम कढ़ाई में डालकर ऐसे मिला देते हैं तो उसमें गुड़ ज़्यादा हो जाता है, वो बहुत ही मीठा हो जाता है। और इस तरीके से बनाएंगे तो ज़्यादा मीठा भी नहीं होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो एक बार आप लोग इस तरह से ज़रूर ट्राई करिएगा, नहीं तो गुड़ में डालकर फिर उसमें मिला देते हैं, बहुत ही गुड़ मीठा मीठा हो जाता है, तो वो खाने में थोड़ा उतना अच्छा नहीं लगता मुझे। तो मुझे उतना मीठा पसंद नहीं, तो मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ और आप लोग भी ऐसे ही बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है ये। ये देखिए इसे ऐसे हाथों से करेंगे और बाज़ार वाले लाई में ना बहुत गुड़ रहता है, बहुत चिपचिपा रहता है और ये उतना चिपचिपा नहीं होता है और टेस्टी भी लगता है खाने में। तो इसे हाथों से हम मसल लेंगे और हाथ में थोड़ा सा पानी लगाएँगे और उसके बाद हम इसे लेकर गोल शेप दे देंगे। ये देखिए, ऐसे दबा दबा कर इसे हम दबा दबा कर तब इसकी लड्डू बनाते हैं। ये गर्म रहता है तो दबाएँगे तो अच्छे से बन जाता है ये। तो हम इसे ऐसे ही दबा दबा कर सारे को लड्डू बना लेंगे। आप चाहे तो बड़ा भी बना ले, छोटा मैं मीडियम साइज़ बना रही हूँ, ज़्यादा बड़ा भी नहीं, ज़्यादा छोटा भी नहीं। और ये देखिए, ऐसे ही करके हम सारे लड्डू बना लेंगे। मैं आपको एक छोटा भी बनाकर दिखाती हूँ, इससे छोटे बड़े जिस शेप में आप चाहें बना सकते हैं। ऐसे उठाएँगे और बस दबा दीजिए, अच्छे से थोड़ा प्रेस देकर करिएगा तो ये लड्डू आराम से बन जाता है। ये देखिए मैं छोटी एक लड्डू बनाकर दिखा रही हूँ। देखिए छोटे बड़े आप जिस साइज़ का बनाए बना सकते हैं, इसे बड़े बड़े भी बना सकते हैं। तो बस ऐसे देखिए मैंने सारे लड्डू बना लिए हैं और देखिए कितना अच्छा बना है लड्डू, एक भी हमारा टूटा नहीं है लड्डू। और ये ज़्यादा नहीं मीठा ही होता है और नहीं कम ही होता है, खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठंडी के मौसम में बनाइए ये लड्डू, लाई के लड्डू बनाइए और खाइए। हमारे यहाँ गांव में तो इसे लाई ही बोलते हैं और यूपी बिहार में तो ये फेमस है, मकर संक्रांति में ज़रूर इसे बनाया जाता है। तो आप लोग भी इसे ठंडी के मौसम में बनाइए, खाइए और कमेंट कर कर बताइए कि आपने लड्डू बनाई, कैसी बनी लड्डू। बहुत ही अच्छी ये बनती है लड्डू। तो चलिए अब हम अगला वीडियो जल्द लेकर आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।